Hello friends, Charu Mathur Rasoi में आप सबका स्वागत है। उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे। आज मैं एक और आपके साथ अपनी विन की हुई रेसिपी शेयर करूंगी। सो आइए देख लेते हैं हमें उसके लिए क्या क्या कुकिंग करनी है।
हमने एक पैन लिया है, इसमें हमने पहले एक गिलास के करीब पानी अपना ऐड कर दिया है। गैस की फ्लेम हमने अपनी ऑन कर ली है। हाफ टी स्पून जितना सॉल्ट मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। 1/4 टी स्पून जितना जीरा डालेंगे इसमें। थोड़ा सा गरम मसाला, भुना हुआ है हींग जीरे का पाउडर है मेरे पास, थोड़ा सा मैं वो ऐड करूंगी। थोड़ा सा ऑरिगानो डालेंगे, लगभग 1/4 टीस्पून जितना। 1 टेबल स्पून जितना कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे और इन सब चीज़ों को अपने पानी में अच्छे से एक बार मिक्स कर लेते हैं। पानी हमारा देख सकते हैं बॉईल होना स्टार्ट हो चुका है। अब हमें क्या करना है, इस बॉइलिंग वाटर में ही हमने जो अपनी 1 कप सूजी ली हुई है वो हम इसमें ऐड करेंगे। धीरे धीरे करते हुए सूजी को ऐड करेंगे और इसकी एक आटे जैसी जब तक हमारी कंसिस्टेंसी नहीं आ जाती है बाइंडिंग में, तब तक हम इसे कुक करेंगे। हमें अगर पानी की कंसिस्टेंसी, पानी अगर हमें लगता है किसी भी स्टेज पे कम है तो पानी हम इसमें थोड़ा और अपना ऐड करेंगे। पानी थोड़ा हमें इसमें ज़रूरत और लग रही है, सो मैंने 1 गिलास पानी और ले लिया है। उसको धीरे धीरे करते हुए हम ऐड करेंगे और अपने इस मिक्सचर को गाढ़ा होने तक कुक करेंगे। देख सकते हैं हमारा जो मिश्रण है वो सूजी का काफ़ी थिक हो चुका है। ये देखिए इसने पैन भी अपना रिलीज करना स्टार्ट कर दिया है और ये एक बाइंडिंग कंडीशंस में आना स्टार्ट हो चुका है। इस स्टेज पे हम अपनी फ्लेम को बंद करेंगे और इसको एक प्लेट पे निकाल लेंगे, जिससे कि ये हमारा अच्छे से ठंडा हो जाएगा। हमने एक और पैन ले लिया है, इसमें हमने 1 से 2 गिलास के करीब पानी ऐड किया है और 1 टीस्पून जितना कुकिंग ऑयल इसमें हम ऐड करेंगे। इसमें हमें क्या करना है, इसमें हमने ये चाउमीन ली हुई है, जो आपके पास नॉर्मल चाउमीन आती है बाजार में, वो चाउमीन को हमें इसमें बॉईल करना है। आपको अगर हक्का नूडल्स मिल जाए तो वो ज़्यादा बेटर होते हैं इस रेसिपी को बनाने के लिए। तो आप इसके लिए हक्का नूडल्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे ये और भी अच्छे से बनके तैयार होती हैं, क्योंकि वो हमारे पूरे स्ट्रेट उसमें जैसे ये नूडल्स होते हैं वो पूरे एक लंबे होते हैं। तो हमें अपनी रेसिपी बनाने के लिए पूरे लंबे नूडल्स ही चाहिए। तो अभी हम फिलहाल हमारे पास ये अवेलेबल थे, तो हम इसी को बॉईल कर रहे हैं। इन्हें हमें जस्ट एक बॉईल दिलाना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है, पूरा इन्हें हमें कुक नहीं करना है जैसे हम चाउमीन बनाते हैं उस स्टेज तक। सिर्फ हम इसे एक बॉईल दिलाएंगे और इनको हम अपने पैन से निकाल लेंगे। तो इन्हें पहले हम बॉईल होने देते हैं। देख सकते हैं हमारी चाउमीन में बॉईल आना स्टार्ट हो गया है। बस हमें इतना ही इसे कुक करना है। हम इसको स्ट्रेन कर लेते हैं एक छन्नी की मदद से।
हमने एक ये स्लरी बना के तैयार करी है। इसमें हमने 1 टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर दिया है। कॉर्नफ्लावर नहीं हो तो आप अरारोट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और 1 टेबल स्पून ही, एक बड़ी चम्मच ही हमने इसमें मैदा मिलाया हुआ है। इनको अच्छे से इस तरीके से मिक्स करके एक इसकी इस तरीके से लिक्विड हमारा बनके तैयार हो जाएगा। इसमें हम थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करेंगे, एक चुटकी के करीब। इसमें हम काली मिर्च अपनी ऐड कर देंगे। इनको भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसको हम अभी साइड में रखते हैं। अब हम आगे का प्रोसेस करेंगे। हमने जो अपनी सूजी को कुक करके रखा हुआ है उसे एक बारी स्पून की मदद से ऊपर नीचे करके देखते हैं कि ये अभी ठंडी हुई है या नहीं, लेकिन अभी भी हमारी ये काफ़ी गर्म है। सो इसे हम थोड़ा ठंडा हो जाने देते हैं, इतना कि जितना हम इसको आराम से हाथों से अपने छू सकें। इसे हम पहले थोड़ा और ठंडा होने देते हैं, उसके बाद हम आगे का प्रोसेस करेंगे। हमारा मिश्रण देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से एकदम ठंडा हो गया है। हमने इसे 5 से 10 मिनट के लिए फ्रीज़र में रख दिया था अपने, ताकि ये अच्छे से हमारा जल्दी से ठंडा हो सके। अब हम क्या करेंगे, अपने हाथों पे हल्का सा इस तरीके से घी मल लेंगे, या आप ऑयल भी इसको रब कर सकते हैं, और इस मिश्रण को इस तरीके से इकट्ठा कर लेंगे। और इसके हम इस तरीके से सूजी लेंगे, उसको हाथ से पहले एक बॉल बनाएंगे ऐसे, फिर उसको हम इस तरीके से एक शेप देते जाएंगे। इसी तरीके से हम अपने सारे सूजी के ये शेप्स बना के तैयार कर लेते हैं। सो इस तरीके से हमने अपने ये सारे रोल्स बना के रख लिए हैं। अब हमें आगे क्या करना है, जो कॉर्नफ्लावर और मैदे का मिश्रण है इसको एक बार हिला लीजिएगा। अपने एक एक रोल को उठाना है, इसमें हल्का सा आपको स्लरी में डिप करना है। डिप करने के बाद जो हमने ये अपनी चाउमीन ली हुई है उसमें से आपको एक एक चाउमीन लेते हुए, ये क्योंकि मेरी चाउमीन टूटी हुई है, जो आपके हक्का नूडल्स आते हैं वो बड़ी चाउमीन रहती है, सो उसको इस तरीके से आपको ऐसे लपेटते जाना है। इस तरीके से आप इसको स्टिक कर सकते हैं स्लरी लगा के ऊपर हल्का सा, तो नूडल्स हैं वो इसके ऊपर अच्छे से स्टिक हो जाएंगे। इसको हम दोनों तरफ से ऐसे स्टिक कर देते हैं। सो ये आपका एक नगेट बनके तैयार है। इसको हम रखते हैं और इसी तरीके से अपने सारे हम रोल्स पे चाउमीन को कोट कर लेते हैं। हमें इसमें डिप करना है। डिप करने के बाद अपने नूडल्स को इसके ऊपर रोल करते जाना है। देखिए कुछ आपके लंबे नूडल्स होंगे तो एक ही बार में वो इस तरीके से पूरे आपके रोल हो जाएंगे।
और बैक साइड में वापस से हल्का सा गीला हाथ करके आप अपनी स्लरी में इसको स्टिक कर दीजिएगा। ऐसे ही हम अपने सारे रोल पे नूडल्स को भी कोट कर लेते हैं।
सो आप देख सकते हैं इस तरीके से हमने अपने सारे nuggets के ऊपर अपनी चाउमीन को इस तरीके से रोल कर लिया है। आइए इसे अब हम फ्राई करते हैं। हमने एक पैन में अपना ऑयल हीटअप होने के लिए रख दिया था। इसमें हम धीरे धीरे करते हुए अपने इन nuggets को प्लेस करेंगे और जब तक हमारे ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते हैं तब तक हम इन्हें फ्राई करेंगे। हल्के हल्के जब ये आपके एक तरफ से कुक हो जाएंगे तो हम इन्हें इस तरीके से फ्लिप कर देंगे बहुत आराम से। इन्हें दूसरी साइड से भी ऐसे ही कुक होने देते हैं हम। देख सकते हैं ये हमारे कितने अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर में कुक हो चुके हैं, फ्राई हो चुके हैं। इन्हें आइए प्लेट में निकाल लेते हैं टिश्यू पेपर के ऊपर। सो इस तरीके से हमारे नगेट सारे फ्राई हो गए हैं। आइए इसकी हम प्लेटिंग कर लेते हैं। हमने ये मेयोनीज और टोमेटो केचप लिया है जिसको हमने आपस में मिक्स कर दिया है। 1 टेबल स्पून केचप लिया था और 1 टेबल स्पून ही हमने ये मेयोनीज लिया हुआ है। इसको इस तरीके से प्लेट पे एक डिज़ाइन बना देते हैं और हमारे फ्राई किए हुए हमारे जो nuggets हैं उनको इस तरीके से हम प्लेस कर देंगे। सो ये हमारे Threaded nuggets बनके तैयार हैं। आपने देखा जनरली इसको हम पनीर से बना के तैयार करते हैं, लेकिन आप देखिए ये हमारे काफ़ी क्रिस्पी बनके तैयार हुए हैं। इनको हमने आज सूजी से अंदर स्टफिंग करके बना के तैयार किया है। सो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
सो उम्मीद करती हूँ इस तरीके से आप Threaded nuggets बना के तैयार करेंगे। सो बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी आपका स्नैक बन के तैयार होगा। बहुत कम लोगों को इस तरीके की रेसिपी पता होती है क्योंकि ये जनरली पनीर से बना के तैयार करे जाते हैं, बट लेकिन पनीर नहीं है, कभी इंस्टेंट आपके घर पे मेहमान आ जाए और आपको बना के रेडी करना है सो आप उसको सूजी से बना के भी रेडी कर सकते हैं। आप लोगों को रेसिपी पसंद आए सो चैनल को लाइक और Subscribe कीजिएगा और अपने व्यूज़ हमारे साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगली एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care, good bye, thank you.